क्या कहां मौर्चुरी में रिया ने जब सुशांत की बॉड़ी देखी क्या रियाक्शन था रिया चक्रवती का और सुशांत को मरे वे देख रिया ने क्या किया था उस दिन मौर्चुरी में इस बात का खुलासा किया है मौर्चुरी में ही मौजूद एक चश्मदीत गवाने सुरजीत सिंग जो कि उस दिन कूपर हॉस्पिटल में मौजूद थे सुरजीत सिंग ने एक न्यूस चैनल को अपने इंटर्व्यू में बताया है कि वो उस दिन सुषान सिंग राजपूत के अंतिम संसकार में शामिल होने के लिए गए थे वही पर उनके एक दोस्त ने उने बताया सूरज सिंग ने कि रिया चक्रवती आने वाली है और रिया चक्रवती आकरी बार सुषान के दर्शन करना चाहती है तब सुर्जीत सिंग ही वो इनसान है जिसने वहाँ पर मौजूद पुलिस अथोरिटी से परमीशन ली और रिया चक्रवती का हाथ पकड़ कर उसको मौचुरी में लेकर गए सुर्जीत बताते हैं कि उस दिन रिया चक्रवती थी उनके साथ उनका भाई शौविक था उनकी मौम थी और एक और शक्स थे उनके फादर थे या कौन वो सुर्जीत नहीं जानते हैं सुरजीत कहते हैं कि रिया को वो मौचुरी में लेकर गए और उसके बाद उन्होंने ही अपने हाथ से सुषांत के मूँ से वो सफेद कपड़ा हटाया और सफेद कपड़ा हटाते ही रिया चक्रवती रो पड़ी रिया चक्रवती ने सुषांत के सीने पे हाथ रखा और चार शब्द बोली I am sorry बाबू अब ये sorry किस बात से बोली क्यों रिया चक्रवती उस दिन sorry फिल कर रही थी और क्या था इस sorry का मतलब ये तो नहीं का जा सकता है लेकिन ये वो चीज़ थी जो रिया चक्रवती ने उस पर हॉस्पिटल गई थी 45 मिनिट उन्होंने मौचरी में बिताय थे इस बात को भी लेकर बहुत सारे सवाल उठ रहे हैं कि कौन लेकर गया था ऐसे में सुर्जीत ने खुलासा किया है कि रिया चकरवती को मौचरी के अंदर ले जाने वाले वही थे उन्होंने ही बात की थी पुलिस अथोरिटी से रिया को अंदर ले जाने के लिए हलाकि सुर्जीत ने ये भी बोला कि सुषांत की बॉड़ी देखकर उनकी बॉड़ी पर नेक पर जो मार्क थे वो देखकर कतर ही नहीं लग रहा था कि ये स्यूसाइट का मामला है उन्हें तब ही शक हो गया था जि हाँ I am sorry बाबू ये चार शब्द रिया चक्रवती ने सुषांत की बॉड़ी को देखकर कहे थे ये सुर्जी किस बात का था शुषांत को अकेले छोड्ने का सुशान्त को ब्लॉक करने का सुशान्त के साथ प्यार का नाटक करने का या फिर सुशान्त को बीमार करने का ये तो रिया चक्रवती खुद ही बता सकती है